स्वागत है आपका आपके अपने channel bestsolutionforyou में। मैं हूं एक होप एक उम्मीद। आज के वीडियो में हम धुआं के अलावा तीन ऐसे आसान उपाय जानेंगे जिनकी मदद से मधुमक्खियां आसानी से भाग जाएगी और वापस कभी नहीं आएगी। मधुमक्खियों से सभी को डर लगता है क्योंकि इनके डंक से फैलने वाले संक्रमण से कभी-कभी व्यक्ति की मौत भी हो सकती है। इसलिए अगर आपके घर में या आसपास मधुमक्खियां आती है या छाता बना रखा है तो आप इन तीन आसान घरेलू उपायों से उन्हें दूर भगा सकते हैं। इसके साथ ही एक बात और बता दूं, शास्त्रों के अनुसार भी मधुमक्खी का छाता घर में रहना अशुभ माना जाता है। ये मानसिक परेशानी व धन की हानि का कारण माना जाता है। इसलिए आपके भी घर में मधुमक्खी का छाता है तो उसे तुरंत हटा दें, मगर सावधानी के साथ। मधुमक्खी भगाने के आसान उपाय। एक, धुआं तो मधुमक्खियों को भगाने का एक रामबाण तरीका है ही, पर आपको बता दें धुआं करने से पहले सभी खिड़कियां दरवाजे बंद कर लें ताकि मधुमक्खियां घर में प्रवेश ना कर पाएं। धुआं करने के बाद मधुमक्खियां पूरे तरीके से बाहर निकलने में आठ से दस घंटे का समय लेती है, तो इसका ख्याल रखें। धुएं के अलावा आप सिरके का प्रयोग भी कर सकते हैं। आप एक स्प्रे बोतल में ठंडा पानी व सिरका बराबर मात्रा में मिलाएं और जब रात में मधुमक्खियां सो रही हो तब इनके छाते के चारों ओर मिश्रण को हिलाते हुए स्प्रे कर दें। साथ ही घर की उस जगह पर स्प्रे कर दें जहां बहुत सारी मधुमक्खियां दिखाई देती है या आती है। सिरके की तेज गंध से मधुमक्खियां भाग जाएगी। उन्हें प्रबल तीखी गंध कतई पसंद नहीं है। दो, कपूर स्प्रे। आप 50 ग्राम कपूर को पाउडर बनाकर एक लीटर ठंडे पानी में मिक्स कर लें और उसमें नीम के तेल की कुछ बूंदें मिला लें और मधुमक्खी वाले स्थान पर स्प्रे का छिड़काव करें। इससे मधुमक्खियों को पूरे तरीके से दूर किया जा सकता है। तीन, अगर घर में सिरका या कपूर, नीम का तेल आदि नहीं है तो आप लहसुन का प्रयोग भी कर सकते हैं। लहसुन की गंध भी मधुमक्खियों को पसंद नहीं होती। इसके लिए आप लहसुन प्लस लौंग को अच्छे से कूट कर उसे छान लें और पानी के साथ इस घोल को एक स्प्रे बोतल में डाल दें। जहां मधुमक्खियां हो वहां स्प्रे करें। ये स्प्रे मधुमक्खियों को वर्तमान स्थान छोड़ने व नया स्थान खोजने को मजबूर करेगा। तो इन तीन आसान तरीकों से आप मधुमक्खियों को घर से या छाते से आसानी से हटा सकते हो, मगर बड़ी सावधानी के साथ ही आपको यह तरीके अपनाने हैं। अपना बहुत ख्याल रखें। आज के लिए इतना ही। स्वस्थ रहें, सफल बनें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।